नमस्कार, आप सुन रहे हैं रेडियो central news. मैं हूँ राजेश शर्मा। आम आदमी पार्टी ने अगले महीने होने वाले दिल्ली विधानसभा चुनाव के लिए सभी 70 सीटों पर अपने उम्मीदवारों की सूची मंगलवार को घोषित कर दी। सूची में मौजूदा 15 विधायकों के टिकट काट दिए गए हैं। सूची के मुताबिक पार्टी ने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को नई दिल्ली सीट से और उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को पटपड़गंज सीट से चुनावी मैदान में उतारा है। पार्टी नेता आतिशी, राघव चड्ढा और दिलीप पांडे भी आठ फरवरी को होने वाले विधानसभा चुनाव लड़ेंगे। इन तीनों ने 2019 का लोकसभा चुनाव लड़ा था, लेकिन वे हार गए थे। आपकी राजनीतिक मामलों की समिति ने कहा कि पांडे तिमारपुर से, आतिशी कालकाजी से और चड्ढा राजेंद्र नगर विधानसभा सीटों से चुनाव लड़ेंगे। दिल्ली उच्च न्यायालय ने पुलिस को संशोधित नागरिकता कानून के खिलाफ प्रदर्शन के मद्देनजर कालिंदी कुंज शाहीन बाग मार्ग पर यातायात पाबंदियों पर व्यापक जनहित को ध्यान में रखते हुए मंगलवार को विचार करने का निर्देश देते हुए कहा कि जहाँ कहीं भी प्रदर्शन हो रहा है, पुलिस के पास यातायात को नियंत्रित करने की शक्तियाँ हैं। मुख्य न्यायाधीश डीएन पटेल और न्यायमूर्ति सी हरिशंकर की पीठ ने हालाँकि कहा कि अदालत द्वारा प्रदर्शन प्रदर्शन की जगह और यातायात को कैसे संभालना है, इसे लेकर कोई निर्देश जारी नहीं किया जा सकता, क्योंकि यह जमीनी हकीकत है और पुलिस की बुद्धिमत्ता पर निर्भर करता है। अदालत ने पुलिस से कहा कि वह यातायात पाबंदियों के मुद्दे पर कानून व्यवस्था को बरकरार रखने के मद्देनजर विचार करें। उच्चतम न्यायालय ने मंगलवार को 2012 के निर्भया सामूहिक बलात्कार और हत्या के मामले में मौत की सजा पाए चार मुजरिमों में से दो की सुधारात्मक याचिका को खारिज कर दिया है। न्यायमूर्ति एनवी रमन की अध्यक्षता वाली पाँच न्यायाधीशों की पीठ ने दोषी विनय शर्मा और मुकेश कुमार की सुधारात्मक याचिकाओं पर चैम्बर में विचार के बाद उन्हें खारिज कर दिया। सुधारात्मक याचिका किसी व्यक्ति को उपलब्ध अंतिम कानूनी विकल्प है। पाँच न्यायाधीशों की यह सर्वसम्मत राय थी कि इन दोषियों की सुधारात्मक याचिकाओं में कोई दम नहीं है। पीठ ने अपने आदेश में कहा, मौत की सजा के अमल पर रोक के लिए आवेदन भी अस्वीकार किया जाता है। हमने सुधारात्मक याचिकाओं और संबंधित दस्तावेजों का अवलोकन किया है। न्यायाधीशों की इस पीठ के अन्य सदस्यों में न्यायमूर्ति अरुण मिश्रा, न्यायमूर्ति आर एफ नरीमन, न्यायमूर्ति आर भानुमति और न्यायमूर्ति अशोक भूषण शामिल थे।
मुंबई हमलों के मास्टरमाइंड हाफिज सईद ने आतंकवाद संबंधी वित्तीय मदद के मामलों में अपना अपराध मंगलवार अदालत में स्वीकार नहीं किया। आतंकी समूहों की नकेल कसने के बढ़ते अंतर्राष्ट्रीय दबाव के बीच जमात उद दावा के सरगना ने यहां आतंकवाद रोधी अदालत में अपना बयान दर्ज कराया। पाकिस्तान के आतंकवाद रोधी विभाग ने पंजाब प्रांत के विभिन्न शहरों में आतंकवाद के लिए वित्तीय मदद देने के मामलों में सईद और उसके सहयोगियों के खिलाफ तेईस प्राथमिकी दर्ज की थी और उसे 17 जुलाई को गिरफ्तार किया था। उसे लाहौर में कोट लखपत जेल में रखा गया है। सईद के नेतृत्व वाला जमात उद दावा आतंकी संगठन लश्कर ए तैयबा से जुड़ा अग्रणी संगठन माना जाता है। लश्कर ए तैयबा 2008 के मुंबई हमलों का जिम्मेदार माना जाता है, जिनमें एक सौ छियासठ लोग मारे गए थे। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेली जा रही तीन मैचों की वनडे सीरीज के पहले मैच में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को 10 विकेट से हरा दिया। इस मैच में डेविड वार्नर को उनकी शानदार शतकीय पारी के लिए मैन ऑफ द मैच के खिताब से नवाजा गया। ऑस्ट्रेलिया ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया, जिसके जवाब में भारतीय बल्लेबाजों ने 10 विकेट खोकर 255 रन बनाए। भारत की ओर से शिखर धवन ने सर्वाधिक चौहत्तर रनों की पारी खेली, तो वहीं ऑस्ट्रेलिया की ओर से तेज गेंदबाज मिचेल स्टार्क ने सर्वाधिक तीन विकेट हासिल किए। दो सौ छप्पन रनों के लक्ष्य का पीछा करते हुए ऑस्ट्रेलियाई ओपनर डेविड वार्नर और एरोन फिंच ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए बिना कोई विकेट गंवाए लक्ष्य हासिल कर लिया। बिना कोई विकेट गंवाए सैंतीस दशमलव चार ओवरों में लक्ष्य हासिल कर लिया। डेविड वार्नर ने 128 रनों की शतकीय पारी खेली, तो वहीं कप्तान फिंच ने भी शानदार नाबाद 110 रन बनाए। आज के लिए इस न्यूज़ बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए आप सुनते रहें रेडियो central news. धन्यवाद।